तो चलिए स्टूडेंट, आज आपको एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट अपडेट देंगे जो आपके एग्जाम को लेकर होगी। ठीक है, काफ़ी बच्चे मैसेज किए हैं, कमेंट किए हैं, उसका जो क्लैरिफिकेशन है वो हम आपको करेंगे। टाइटल आपने ऑलरेडी देख लिया होगा। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के अपडेट नोटिफिकेशन मिल सके। और जो नया चैनल आपके लिए क्रिएट किया गया है, प्लीज़ उसको भी आप फॉलो जरूर कर लें। यहाँ पे उसका लिंक दिया गया है, nielit classes by Vikas sir के माध्यम से ये आपके लिए चैनल क्रिएट किया गया है। ये ओनली फॉर o level से संबंधित आपकी वीडियोस को रिकवर करता है। ठीक है, तो देखिए हमारे पास एक कमेंट आया जिसके ऊपर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, ये श्रेया जायसवाल जी का कमेंट हमारे पास आया है। तो ये डाउट मेरे पास जो आ रही हैं आज से नहीं आ रही हैं, जब से ये चैनल स्टार्ट किया है 2015 से, उसके बाद से ही ये हमारे पास जो डाउट हर बार आती है कि बच्चे पेपर दे के आते हैं, अपना एग्जामिनेशन दे के आते थे, और जब उनका जो है रिजल्ट डिक्लेयर होता था, उनका पेपर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता होता था, आंसर की भी वो मिला लेते थे, लेकिन बाद में क्या होता था, उनके रिजल्ट में आता था एफ ग्रेड। तो उस समय बहुत से बच्चे जो हैं वो डिप्रेस होते थे, शौक में आते थे कि मैंने पेपर तो अच्छा किया, आंसर की भी मिलाई है, और बाद में उनका रिजल्ट आया एफ ग्रेड। तो उस केस में क्या होता था, बच्चे मैसेज करते थे कि सर, क्या सर NIELIT जो है वो बच्चों को फेल भी कर देता है, या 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 जो INSTITUTE वाले होते हैं वो बच्चों को फेल कर देते हैं प्रैक्टिकल में। तो उसी को संदर्भ में ये आपके लिए कंप्लीट इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। ठीक है, तो पहले कमेंट देखते हैं, फिर आपको जो भी डिस्कशन होगा बताएंगे। ठीक है, इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन है। देखिए इन्होंने लिखा है यहाँ पे o level, इन्होंने बेसिकली निगेटिव कमेंट यहाँ पे दिया है, मैं यहाँ पे आपको पेश करके दिखा देता हूँ। इन्होंने लिखा है कि o level ना करना कोई, यानी कि कोई भी जो है o level ना करे इनके अकॉर्डिंग, बस स्टूडेंट के फ्यूचर से खिलवाड़ करते हैं। ठीक है, जैसा कि इन्होंने लिखा है, ना ही टाइमली रिजल्ट आता है और ना ही एग्जाम देकर जब आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग ग्रेड भी नहीं आता है। ठीक है, तो इन्होंने ये कंप्लेन एक तरह से हमारे पास जो है कमेंट की है। तो ये मैं आज से नहीं सुन रहा हूँ, ये 2015 से मैंने आपको बताया, 2015 से 2022 तक इस प्रकार के हर बार आता है रिजल्ट का डिक्लेरेशन आने के बाद। तो क्या इसमें जो आपका NIELIT संस्थान है, क्या वो आपको फेल करता है, बच्चों को जानबूझ के फेल करता है? तो देखिए मैं आपको जो अपना एक्सपीरियंस इसमें बताऊंगा, सात से आठ साल का जो एक्सपीरियंस हमारे पास है NIELIT से संबंधित, उसमें देखने को मिला है 2017-18 के पीक में अगर हम आपको बताएं तो उस समय ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलता था। ठीक है, कि बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा तादाद में फेल होते थे, पेपर उनका अच्छा होता था, फेल भी होते थे। ठीक है, उस समय क्या था, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं थी, जैसे कि कॉपी रीचेक होना, रीटोटलिंग होना, ठीक है, या आंसर स्क्रिप्ट का देखना वहाँ पे जाकर, तो ये सारे प्रावधान उस समय बहुत कम चलते। 2019-20 में इनका जो है ज़्यादा NIELIT ने अपडेट यहाँ पे दी।
तो उस केस में क्या होता था, बच्चे फेल होते थे, अब किए जाते थे, इस पे तो मैं क्लेम नहीं कर सकता हूँ कि बच्चे फेल किए जाते। देखिए जो भी आप कॉपी में आप लिख के आए होंगे उसके बिहाफ पे नंबर आपको मिलते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से जब आप प्रैक्टिकल देने जाते हैं किसी INSTITUTE में तो वो नंबर जो है आपके INSTITUTE वाले ही आपको देते हैं, ठीक है। जो 80 नंबर का होता है उसमें से वो आपको 70 75 नंबर दे देते हैं। अगर मान लीजिए उन्होंने आपसे डिमांड की है पैसे की, यानी कि मान लीजिए उन्होंने पहले तो बहुत कम फीस में हो जाता था, INSTITUTE वाले जो थे 500 रुपीज़ या 1000 में आपको पास कर देते थे, लेकिन अब जो है अगर 2022 की बात करें तो पैसे जो लिए गए हैं हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार तक INSTITUTE वाले फीस लेते हैं और वो कहते हैं कि आपको पास कर देंगे, 75 ग्रेड 70 75 नंबर तक वो आपको दे देते थे। तो ये हकीकत है, नंबर आपको मिल जाते हैं बेसिकली। अब बहुत ही रेयर केस होता है कि नहीं आपको मिले हैं, ठीक है, तो वो अलग केस है। तो देखिए सिंपल सा है, INSTITUTE के हाथ में होता है नंबर आपका देना, जो आपने प्रैक्टिकल किया होगा वो INSTITUTE आपका देगा, और 20 नंबर का जो होगा वाइवा वो आपके एग्जामिनर होते हैं, वो आपको A B C D grade करके दे देंगे। और INSTITUTE जो भी मान लीजिए आपको नंबर देता है, मान लीजिए 70 नंबर दिया या 60 नंबर दिया, और ये 20 में से जो भी A B C D grade मिला उसके अनुसार उसमें 10 नंबर या 5 नंबर आपका जुड़ के 70 नंबर आपका टोटल बन जाता है इस प्रकार से, ठीक है। तो इसमें फेल करने की कोई गुंजाइश नहीं है। हाँ, अगर आपने बिल्कुल भी नहीं लिखा होगा या फिर हो सकता है वहाँ पे सभी बच्चे जो हैं पैसे दिए हों आपने ना दिए हो, तो उस केस में कुछ हो सकता है कि आपका मान लीजिए अपग्रेड आपको दे दिया गया गुस्से के कारण या जो भी हो, तो उसके लिए भी प्रावधान है, आप अपनी कॉपी वगैरह निकाल के देख सकते हैं, और अगर आपने सब कुछ सही किया तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अधिकतर जो बच्चे फेल होते हैं वो प्रैक्टिकल में ही उनके नंबर कम हो जाते हैं, जिससे कि क्योंकि इसका कोई प्रावधान नहीं है आपका कॉपी चेक करने का और ना ना देखने, क्योंकि वाइवा में आप क्या कॉपी चेक करेंगे, वाइवा में जो आपने बताया वो बताया, ऑन रिकॉर्ड तो है नहीं आपके पास, कोई वहाँ पर रिकॉर्डिंग तो होती नहीं है, ठीक है। उसी के साथ जब ओ एम आर वाला जैसे कि आपका है मान लीजिए, तो ओ एम आर वाला आपका कहाँ से कॉपी चेक होने जाएगी, तो आपके NIELIT में ही आपका ऑप्टिकल करेक्टर मार्क रीडर में आपका जो है इसमें ओ एम आर आपकी सीट यहाँ से इंटर की जाएगी, और इधर से चेक होकर जितने भी आपके डार्क सर्कल होंगे वो आपके काउंट होके आपके सॉफ्टवेयर में आ जाएंगे कि इस रजिस्ट्रेशन नंबर का इतने नंबर आपके काउंट होके आ रहा है, यानी कि 100 में से आपके मान लीजिए 60 सही हो रहे हैं या 65 गोले, उनके आंसर सेट नंबर के अनुसार इतने गोले आपके ठीक हैं। तो इसमें फेल होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, ठीक है, कि इसमें वो आपके गोले या आपने पूरी ब्लैंक सीट रखी होगी, आपकी मान लीजिए बहुत अच्छी कहीं जुगाड़ है तो NIELIT आपके गोले भर दे, तो ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं फिलहाल, ठीक है। हाँ, पहले वाले में क्या था, मान लीजिए लिखने वाला सिस्टम था तो उसमें फेल कर देता था NIELIT, या NIELIT को हम नहीं कहेंगे डायरेक्ट NIELIT कर देता था, स्टेप मार्किंग के कारण जो है आपके नंबर कट जाते थे, क्योंकि सी लैंग्वेज वगैरह होती थी उसमें जो आप लिख के आते थे उसमें नंबर बहुत ज़्यादा कटते। अधिकतर जो बच्चे फेल होते थे सी में फेल होते थे और a level में सी प्लस प्लस में।
ठीक है, अभी तक। और तो अब तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, फेल नहीं होना चाहिए, जितने आपने गोले करे होंगे उसके अनुसार आपको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो NIELIT आपको फेल नहीं करता है। हाँ, INSTITUTE से भले आपको कुछ नेगेटिव देखने को मिल जाए, वही है फीस का कारण, अगर वो फीस डिमांड करते हैं, अगर आपने नहीं पे की तो गुस्से के कारण वो आपको फेल कर सकते हैं कि दस बच्चों ने दी और पांच बच्चों ने नहीं दी, तो वो जो भी है उनका केस, ठीक है। तो ऐसा आपका होता है। तो ये है बेसिकली इनका कमेंट। तो ऐसा नहीं है, o level आप लोग करें, मैं आपको दो हज़ार पंद्रह से करीबन o level की क्लासेस यहाँ पे दे रहा हूँ। o level करें, कोई दिक्कत नहीं है। वो अब NIELIT का रिजल्ट देर में आता है तो उसके लिए NIELIT को थोड़ा सा समझना चाहिए। सिक्सटी डेज़ जो है बहुत ज़्यादा टाइम होता है, मिनिमम थर्टी डेज़ के अंदर आपका रिजल्ट अब डिक्लेयर हो जाना चाहिए ओ एम आर के माध्यम से, ठीक है। लेकिन फिलहाल अभी भी जो डेट है वो अक्टूबर लास्ट की आपको दी गई है, ठीक है। तो इसके अनुसार ही आपका जो रिजल्ट वो निकल आएगा। तो o level करें, कोई दिक्कत नहीं है, o level बेस्ट है, INSTITUTE से कर सकते हैं या डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब INSTITUTE से करने का एक आपको प्लस पॉइंट मिल जाता है कि, कि मान लीजिए आप INSTITUTE हैं तो जाहिर सी बात है वो INSTITUTE वाले आपको अच्छे नंबर तो दे ही देंगे, क्योंकि वहाँ से आप कर रहे हैं कोर्स, ठीक है। हाँ, सेंटर अगर कहीं और जाता है तो बात अलग है, तब भी वो हो ही जाता है। मतलब INSTITUTE वाले बच्चे जो है लगभग वो प्रैक्टिकल में तो फेल नहीं होते हैं, बस ओ एम आर का आपको अच्छे से करना होता है, ठीक है। तो करें, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम में आपको कोई भी फेल नहीं करता है, ना ही NIELIT आपको फेल करता है, ना ही कोई INSTITUTE आपको ऐसे फेल नहीं करता है, बिल्कुल गलत बात, ठीक है। आशा करते हैं अब आपको ये सारी डाउट है वो क्लियर हो गई होंगी। जैसा आपने पेपर किया होगा उसका अकॉर्डिंग आपको नंबर मिल जाएंगे। तो thank you for watching.